खरगोन जिले में लॉकडाउन की इस्थिती निर्मित होने से मजदूर तबके के हालात काफी खराब हो चलें तो साधी ब्याहा में लॉकडाउन के नियमों में लोगों के आर्थिक तंगी के दो राहे पर लागर खड़ा कर दिया है इसी के चलते बेंट बाजे वाले जिला कलेक्ट कर ले पहुचे और अपनी आप बिती सुनाई दरसल ब्याहा साधी के सीजन में लगे इस लागडाउन में सीजनल व्योसाय करने वालों की कमर तोलकर रख दी है लिहाजा आर्थिक तंगी के दोर से गुजर रहे बेंट बाजे वाले जिला कलेक्ट कर ले पहुचे और आर्थिक तंगी से उभारने के नाम पर ग्यापन सोपा इस दुरान उन्होंने मीडिया से बाचीत ने बताया कि हम कर्च तले आर्थिक तंगीस के दोर से गुजर रहे हैं ऐसे में परिवार चलाना मुश्किल हो गया है वहीं रुबरू पिडितों ने परचासन से मांग की कि हमें अनुदान या बेंगरिन परदान कराते हुए हमें आर्थिक तंगी से उभारा जाए बारहाल करोना महामारी और लागडाउन का खामियाजा मंदूर तबके को उठाना पड़ा है जिन्हें कोई देखने वाला ना सुनने वाला है खरगोन से तिवारी की रिपोर्ट आगो धिया की साधियों की मंसूरी दी जाहिए परांतु साधीयों हो रहे लेकिन हम सथीयों में जो हमारी प्रस्तुतिश की देते हैं भूह हमारहे प्रसासन को देखते हुए जो हमारा नुकसान वहां बेनवास्पियों का उन्हें किसी तारीके से यह दिलवाए जाया उनके द्वारा याप कलेक्टर के बाते में और उनके इसमें कोई योजना हो उसमें हम अनुद्वान दिया जाए अगर यह मांगे हमारी पूरी नहीं होती तो हम प्रसासंग जागे इस बात तनियोता रखते हैं हम भूख हरताल और बड़ा अंदोलंग करने को मजबूर होना पड़ेगा मेरा नाम वहीं सामोदे है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल S.W.24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूले